Hello everyone, welcome to my kitchen. तो चलिए आज हम बनाते हैं हरे मूंग से तड़का, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। तो चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं ले ली हूँ छोटे कटोरी से एक कटोरी मूंग, हरा वाला मूंग है। साथ ही साथ इसमें मैं सारे साबुत दाल डाल रही हूँ। राजमा एक चम्मच, एक चम्मच चना, एक चम्मच मसूर, एक चम्मच मटर और एक चम्मच चने की दाल। तो इन सबको हम अच्छे से धोकर चार से पाँच घंटे के लिए सोक कर देंगे। यह moongtadka बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और हेल्दी भी आप देख ही सकते हैं। सारे दाल को हमने लिया, सारे छिलके वाले दाल को हमने लिया है यहाँ पर। आपके पास और भी कुछ है, उड़द है तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं और भी टेस्टी बन जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसे अच्छे से धो ली हूँ। अब इसे हम सोक कर देते हैं चार से पाँच घंटे के लिए। अगर आप सुबह बना रहे हैं तो रात भर के लिए भी सोक कर सकते हैं, अगर रात में बना रहे हैं तो दिन में सोक कर कर छोड़ दे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब दालें अच्छे से सोक हो गई है। तो चलिए अब इन सबको हम प्रेशर कुकर में डाल देते हैं। अब देख ही सकते हैं बहुत ही कलरफुल लग रहा है क्योंकि बहुत सारे दाल एक साथ हैं यहाँ पर। इसमें हम हल्दी डाल देंगे आधा चम्मच, नमक आधा चम्मच और इसे हम प्रेशर कुकर में उबलने के लिए छोड़ देंगे। पाँच से छः सीटियाँ आने देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर कि पूरे जो दाल है, मूंग है, राजमा है, सब अच्छे से कुक हो जाए। तो यहाँ से, यहाँ पर पाँच सीटी आने तक मैंने इसे पका लिया है। तो चलिए अब हम कढ़ाई चढ़ा देते हैं, तड़के की तैयारी कर कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो चम्मच सरसों का तेल। तो आप किसी भी तेल में इसे बना सकते हैं, लेकिन सरसों तेल में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। साथ ही प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च सब मैंने काट कर रख लिया है। तो यहाँ तेल में मैं सबसे पहले डाल रही हूँ कसूरी मेथी आधा चम्मच, लहसुन कटी हुई, बारीक कटी हुई लहसुन डाल दें, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। लहसुन को थोड़ी देर के लिए हम भून लेंगे, लाल कर लेंगे। उसके बाद प्याज, अदरक और हरी मिर्च हम डाल देंगे। इन सबको हम दो मिनट के लिए अच्छे से फ्रा, फ्राई कर लेंगे। बहुत ही अच्छा खुशबू आता है। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि अब फ्राई हो गया है प्या, प्याज, अदरक, लहसुन। तो अब इसमें दो बारीक कटा हुआ प्याज, सॉरी टमाटर डाल देंगे हम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टमाटर भी मैंने डाल दिया है। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा पाउडर। अगर आपके पास तड़का मसाला है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो सिर्फ आधा चम्मच जीरा पाउडर इसमें हम डाल देंगे। फिर से इसे हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। लो फ्लेम पर इसे हम भूनेंगे, जिससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और सब चीज़ अच्छे से पक भी जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, तो हमारा मसाला रेडी है तड़के के लिए।
अब इसमें जो हम प्रेशर कुकर में मूंग उबाले थे उसे हम डाल देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं पूरे अच्छे से कुक हो गया है। तो अब इसे हम डाल देते हैं। अगर यहाँ पर आप चाहें तो थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं, जैसी कंसिस्टेंसी आपको चाहिए। तो यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, आधा कटोरी के आसपास, क्योंकि मैं रोटी के लिए ये तड़का बना रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर पानी कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। आप रोटी में खाना चाहते हैं, चावल में, उसी हिसाब से पानी डालना है। तो इसे मीडियम फ्लेम पर हम तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। अब इसमें बारीक कटी हुई धनिया पत्ता हम डाल देंगे। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये तड़का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और आप देख ही सकते हैं हेल्दी भी बहुत है। थोड़े से तेल मसाले में बनकर तैयार हो जाता है। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच के बटर डाल रही हूँ। यहाँ पर अमूल बटर मैंने यूज़ किया है। आपके पास जो भी बटर हो आप यूज़ कर सकते हैं, इसमें डाल सकते हैं। बटर डालने से टेस्ट और भी अच्छा आ जाएगा। तो हमारा तड़का बन, साथ ही साथ मैं खिक्सी भी बना रही थी। तो तड़का बन गया है, गैस मैं ऑफ़ कर दी हूँ। तो आप देख ही सकते हैं बहुत ही अच्छा कंसिस्टेंसी आया है। तो यहाँ पर तड़के को हम गार्निश कर लेते हैं। तो यहाँ पर आधा चम्मच मैंने घर की मलाई ली है, उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। मलाई डालने से तड़के में टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। और बारीक कटी हुई धनिया पत्ता। तो आज की ये वीडियो कैसी लगी? Thank you for watching.